Hey everyone, welcome to PIPOXYA और आज हम बात करने वाले हैं bloody Mary के बारे में। Bloody Mary को आज सभी गोस्ट समझते हैं, बट रियल में वो इंग्लैंड की क्वीन थी। सो टर्न बैक टाइम सन 1509 में इंग्लैंड के किंग हेनरी द एट की दो बेटियां थी, Mary and Elizabeth. Mary king की फर्स्ट वाइफ की बेटी थी, बट किंग मैरी को बिल्कुल पसंद नहीं करते थे क्योंकि मैरी कैथोलिक धर्म को फॉलो करती थी और उसके फादर प्रोटेस्टेंट धर्म को फॉलो करते थे। एक्चुअली उस टाइम पर इंग्लैंड में कैथोलिक एंड प्रोटेस्टेंट धर्म के लोगों के बीच लड़ाई छिड़ी हुई थी। लोग एक दूसरे के धर्म से बहुत चिढ़ते थे और यही रीज़न था कि किंग मैरी को हेट करते थे। मैरी को बचपन से ही कभी प्यार नहीं मिला क्योंकि उसके फादर उसे नापसंद करते थे और उसकी मॉम भी जब मैरी बहुत छोटी थी तभी ही उनकी डेथ हो गई। इसलिए मैरी अंदर ही अंदर से काफ़ी क्रूएल होती जा रही थी। एंड जब सन 1547 में किंग हेनरी की डेथ हुई तब इंग्लैंड का थ्रोन मैरी के पास आया। मैरी ने क्वीन बनते ही इंग्लैंड के सभी लोगों को कैथोलिक धर्म फॉलो करने बोला। मैरी उस टाइम पर इतनी क्रूएल हो गई थी कि जो उसकी बात नहीं मानता था मैरी उन्हें जिंदा जला देती थी। और ऐसा भी कहा जाता था कि मैरी हमेशा यंग एंड ब्यूटीफुल रहे, इसके लिए वो अनमैरिड लड़कियों के ब्लड से नहाती थी। मैरी इतनी ज़्यादा ईविल हो चुकी थी कि इंग्लैंड के लोग उससे डरने लगे थे और उसे नापसंद भी करने लगे थे। कुछ टाइम बाद मैरी ने शादी कर ली और थोड़े ही दिनों में शी वॉज प्रेग्नेंट, बट उसके प्रेग्नेंट होने के कुछ मंथ बाद ही उसका टमी फ्लैट हो गया। सेकेंड टाइम भी जब मैरी प्रेग्नेंट थी तो यही हुआ। जब ये बात लोगों को पता चली तो उनका मानना ये था कि मैरी विच क्राफ्ट परफॉर्म करती है और उसके पेट में कोई बेबी नहीं बल्कि डीमोन रहता है। मैरी ने इंग्लैंड पर पाँच साल तक रूल किया, बट फिर बीमारी के चलते मैरी पास्ड अवे। मैरी की क्रूअलनेस की वजह से ही उसे bloody Mary कहा जाने लगा और आज भी लोगों का ऐसा मानना है कि रात में आईने के सामने तीन बार bloody Mary bloody Mary बोलोगे तो एक विच तुम्हारे सामने आएगी। तो ये थी स्टोरी bloody Mary की। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। Thank you.